नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। तो फाइनली JSSC CGL आपका जो है नोटिफिकेशन आ गया है और आप लोगों में से कई लोगों ने नोटिफिकेशन देख भी लिया होगा, वीडियो भी बहुत सारी देख ली होगी। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, क्या नई चीज़ें हैं, क्या अपडेशन है, कब एग्जामिनेशन होगा, कब आपका फॉर्म फिलअप होगा। तो आप देख सकते हैं झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023। देखिए टोटल सीटों की संख्या काफ़ी अच्छी है। अगर बात कर लिया जाए Total Post तो 2000 प्लस है, ठीक है ना भाई, 2000 से प्लस है। और एक चीज़ ये याद रखिएगा कि जो आप पीसीएस के थ्रू, मतलब आप जैसे बीपीएससी वगैरह का अगर पेपर थोड़ा सा देखेंगे तो जो पोस्ट वहाँ पर होते हैं, आप समझिए कि जेएसएससी के थ्रू ही आप उस पोस्ट पर एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं और कहीं ना कहीं जिनका सिलेक्शन होगा, आप समझिए एक तरह से कि आप पीसीएस के पोस्ट में सिलेक्शन ले रहे हैं भाई। क्योंकि देखिए जो पिछले साल जो वैकेंसी, जो नोटिफिकेशन आई थी, टोटल 4 पोस्ट थे, ठीक है। अब आपको 3 पोस्ट जो ऐड कर दिया गया है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। साथ के साथ हर पोस्ट में आपको सीट को जो है इंक्रीज़ किया गया ही है। तो चलिए देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें अपडेशन है। सबसे पहले तो ये आपको पता चल ही गया कि 100 रुपये फ़ी लगेगी आपको। और अगर आप झारखंड राज्य के अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए है तो पचास रुपये आपका जो है शुल्क लगने वाला, ठीक है। अब देखिए ये सब चीज़ें आप, ये तो आप समझ ही सकते हैं। सहायक प्रशाखा पदाधिकारी जिसमें आठ सौ तिरसठ है। अब ये सब आप देख लीजिएगा जनरल में कितनी सीटों की संख्या है। कन्या सच, सचिवालय सहायक जो है आपका 335 टोटल सीट है। टेलीग्राम में मैं इसको शेयर कर दिया हूँ, आप जा कर के वहाँ से भी देख सकते हैं। श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी में टोटल आपको एक सौ बिरासी सीट है। और प्लानिंग असिस्टेंट ये तो पहले भी आया हुआ था आपका, टोटल इसमें 5 सीट दिया गया है। और इधर अगर आप देखेंगे तो प्रखंड कल्याण अधिकारी ये रहा आपका, जिसमें आपको एक सौ पंचानवे सीट है। और प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी, देखिए ये जो पोस्ट आप देख रहे हैं ये नहीं है, ये पहले था लेकिन ये अभी जो एड ऑन किया गया। तो मैंने बोला ना जो पीसीएस का जो फील है आप जेएसएससी में ले रहे हैं, सोच सकते हैं बहुत बड़ी बात है। दो सौ बावन सीट है यहाँ। और अंचल निरीक्ष-, निरीक्षक शाह कानूनगो, ठीक है, जिसमें टोटल आपको एक सौ पचासी। तो ये भी मतलब टोटल एक तरह से तो ऑफिशियल, ऑफिशियल लेवल की ये जॉब है ही, बट मतलब जो आप जेएसएससी के थ्रू पेपर दे रहे हैं इनमें से कुछ पोस्ट ऐसे हैं जो पीसीएस के थ्रू, बीपीएससी अगर आप दीजिएगा तो उसके थ्रू लिया जाता है, ठीक है। तो ये आप टोटल अगर जब आप काउंट करते हैं तो 2000 प्लस ही मिलेगा, एग्जैक्ट 2000 से प्लस ही है ये वैकेंसी, ठीक है भाई। उसके बाद अगर यहाँ पर आप देखते हैं तो, और दूसरी बात ये जो आप स्थानीय निवासी प्रमाण, मतलब ये सब चीज़ें जो है सिंपल सी बात है भाई कि अदर स्टेट वाले भी, देखिए भाई टोटल ओपनली मैं बोल रहा हूँ कि अदर स्टेट वाले भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगली बात यह है जो सैलरी वगैरह ये सब आप समझ ही सकते हैं। बाकी आगे चलिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, देखिए यहाँ पर जो एज लिमिटेशन को रखा गया, काफ़ी एज बहुत सही है और मतलब कि कोई स्टूडेंट छूटेंगे नहीं जो एज लिमिट रखा गया। आप देख सकते हैं 2010 और यहाँ आप देखेंगे 2015, ठीक है। सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के लिए और प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी के लिए 2010, अंचल निरीक्षक के लिए 2010 और प्रखंड कल्याण पदाधिकारी के लिए भी 2010 रखा गया, ठीक है। और न्यूनतम उम्र सीमा जिनके 21 वर्ष है और अगर आप ग्रेजुएट कंप्लीट कर चुके हैं, सिंपल सी बात है, आप किसी से भी अगर ग्रेजुएशन किए होंगे तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और उम्र सीमा आप यहाँ पर देख लीजिएगा जो रखा गया है चार एक दो हज़ार इक्कीस से, और जनरल के लिए पैंतीस वर्ष है और सैंतीस वर्ष है आपका जो भी मतलब कि रिलैक्सेशन दो दो साल आपको दिया गया ओबीसी में, और आपको एस सी एस टी में जो आपको तीन साल का जो रिलैक्सेशन देखने को मिलता है, और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पुरुष एवं महिला के लिए चालीस वर्ष रखा गया, ठीक है भाई। ये चीज़ें हो गई आपकी। तो देखिए नोटिफिकेशन इतना पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, सिंपल सा एक अपडेट है कि आपके लिए वैकेंसी आई है भाई। तो चलिए बात करते हैं सिलेबस के ऊपर में। और दूसरी चीज़ ये है कि देखिए जो ओबीसी वाले तो ठीक है, और जिनका मतलब कि सर्टिफिकेट एक्सपायर हो गया होगा, ठीक है, मतलब तो आप एफिडेविट करवा लीजिएगा एसडीओ पे जाकर के ऑफिस में। और एस सी एस टी का कुछ सर्टिफिकेट यहाँ पर नया अपडेट किया गया, फॉर्मेट चेंज किया गया, तो उस फॉर्मेट को एक बार आप देख लीजिएगा, ठीक है। अब बाकी हम चलिए बात करते हैं यहाँ पर आपका सिलेबस के ऊपर कि क्या सिलेबस में कोई चीज़ बदलाव किया गया है। आपका फॉर्म फिलअप भी देखिए 20 तारीख से स्टार्ट हो जाएगा फॉर्म फिलअप करने के लिए, यहाँ पर आपको दिया गया होगा, देखिए 20 से स्टार्ट है आपका और लास्ट 19 जुलाई तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ठीक है ना। मतलब सिंपल सी बात याद रखिएगा, 20 आप जून से फॉर्म फिलअप स्टार्ट करेंगे, 19 जुलाई तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो जितना जल्दी है आप फॉर्म को फिलअप कर ही लीजिएगा। और नेक्स्ट चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आप रजिस्ट्रेशन करने की जो स्टार्टिंग तिथि है 20 से 19 जुलाई तक, ठीक है। और फोटो वगैरह जो सिग्नेचर अपलोड करने की जो अंतिम तिथि रखी गई है तेईस तारीख है। परीक्षा शुल्क वगैरह जो भुगतान आपको यहाँ पर करना है। परीक्षा जो देखिए अब यहाँ पर सीधे बात आते हैं कि जो पैटर्न क्या होगा। देखिए पेपर वन होगा आपका, ठीक है, फिर आपका पेपर टू होगा और पेपर थ्री होगा। यही आपका बस तीन पेपर एक दिन में कराया जाएगा, कोई प्री कोई मेंस नहीं। यही आप समझिए मेंस भी है और यही आपका प्री भी है, ठीक है भाई। अब देखिए पेपर वन में आपको जो है ये क्वालिफाइंग पेपर होता है, जिसमें आपको हिंदी भाषा और अंग्रेजी भाषा में आपको साठ साठ प्रश्न पूछे जाएंगे। बहुत आसान होता है ये, दो घंटे का पेपर होगा और इसमें आपको थर्टी परसेंट जो है मार्क्स लाना पड़ता है। इसका मार्क्स आपके मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा। तो अगर आप केवल हिंदी में ही अगर आप 50 का 30 परसेंट यानी ले आते हैं, ठीक है भाई, तो भी आप क्वालिफाई कर गए। इन दोनों को जोड़ करके लाते हैं तो भी क्वालिफाई कर गए। जैसे कहने का मतलब ये है कि अगर आपका हिंदी बहुत अच्छा है, आपको अंग्रेजी नहीं आती है तो इसका एक भी सवाल नहीं बनाते हैं और 60 में आप 30 प्रतिशत नंबर ले आते हैं, ठीक है ना भाई, तो भी आप क्वालिफाई कर जाएंगे। आपको हिंदी नहीं आता है, केवल अंग्रेजी आता है, तो इस साठ प्रश्न से ही पैसेज वगैरह ही बना करके आप ले आइएगा तीस प्रतिशत, और अगर दोनों आता है तो फिर बहुत अच्छी बात है। मतलब ये बहुत ईजी सेक्शन है, इसके लिए आपको पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। अब लेकिन ठीक है, थोड़ा बहुत देख लीजिएगा। अब आते हैं पेपर टू, मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो आपके सौ क्वेश्चन होंगे। लैंग्वेज पेपर सब वही है, केवल हिंदी, अंग्रेजी और आपकी जो है हिंदी अंग्रेजी को यहाँ पर और संस्कृत को देखिए यहाँ पर जोड़ दिया गया, ठीक है। ये चीज़ें हैं, बाकी खोटा वगैरह ये सब सारी चीज़ें हैं। इसकी सिलेबस भी दे दी गई है, अब देख लीजिएगा सिलेबस खोटा का चेंज हुआ है कि नहीं हुआ है भाई। बाकी हिंदी का सिलेबस आपको भी दे दिया गया है, क्या नया है क्या नया है, पुरानी चीज़ है। कुछ जो है हिंदी का सिलेबस जो है जेपीएससी का डाला गया, ठीक है ना। खैर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सौ क्वेश्चन रहेंगे, पर क्वेश्चन आपका तीन मार्क्स का है, यानी कि टोटल तीन सौ मार्क्स का होगा, ठीक है। इसमें आपको सबसे पहला चीज़ तो ये याद रखना है कि इसमें आपको 30 प्रतिशत मिनिमम क्वालिफाइंग है। अगर आप इसमें 30 प्रतिशत मार्क्स नहीं लाते हैं तो आपका पेपर थ्री चेक ही नहीं किया जाएगा, आप यहीं पर डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। ये मतलब मिनिमम इतना लाना है सौ में आपको 30 मार्क्स, ठीक है। मतलब अगर बात कर लिया जाए, हालांकि ये तो टोटल मार्क्स कितना तीन सौ का है, तो इसका 300 का 30 प्रतिशत ये मिनिमम आपको लाना पड़ेगा, तब जाकर के आपका जो है पेपर थ्री भी चेक होगा। लेकिन 30 प्रतिशत में आपका सिलेक्शन नहीं है, ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपको कम से कम इतना लाना ही होगा। अदरवाइज आपको यही समझा जाएगा कि आपको लैंग्वेज पेपर के बारे में जानकारी नहीं है, इस मीन्स आप इस पोस्ट के लिए लायक ही नहीं है, ठीक है भाई। बाकी लैंग्वेज पेपर में सौ क्वेश्चन है तो टारगेट एट्टी फाइव रखिए, 85 के नीचे जाइएगा मत, 85 से ऊपर का ही कोशिश करिएगा, 90 वगैरह के आसपास आप लाइए। बाकी अब देखिए सिलेबस चेंज हुआ है तो थोड़ा सा तो अब काफ़ी इंपैक्ट पड़ेगा इसका भी। Paper three most important deciding होगा, दो घंटे का पेपर, 150 प्रश्न है, जहां से सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान आपके 30 प्रश्न जीके के क्वेश्चन रहेंगे, 20 जीएस साइंस के क्वेश्चन रहेंगे, मैथ्स के 20 सवाल होंगे, रीजनिंग के 20 सवाल होंगे, कंप्यूटर के 20 सवाल होंगे और झारखंड के 40 सवाल। देखिए चीज़ों को समझिए, फिर से मैं कहूँगा आपको कोई भी टीचर कुछ भी बोल दे भाई, रियलिटी जो है उसको एक्सेप्ट करिए। जहां आपका स्कोरिंग पार्ट है आपका साइंस, मैथ, रीजनिंग, कंप्यूटर, ये चार सेक्शन एक ऐसा सेक्शन है कि आप यहाँ पर आपको टोटल कितना मार्क्स होते हैं, 240 मार्क्स। क्यों देखिए 20 क्वेश्चन इधर, 20 क्वेश्चन इधर, 20 क्वेश्चन इधर, टोटल हो गया आपका कितना 80 क्वेश्चन, 80 गुना 3 यानी कि 240 मार्क्स आपका इधर बन गया। अब आइए आपका मार्क्स बनता है इधर आपका झारखंड राज्य से संबंधित ज्ञान 40 प्रश्न और उसके बाद सामान्य अध्ययन के 30 प्रश्न। अब इसके बाद देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन आपका जो है झारखंड जी के 40 सवाल है। कहने का मतलब है लैंग्वेज पेपर को सबसे प्रायोरिटी में रखें, झारखंड जीके को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी में रखें और इसके पैरेलल आपको ये चार सब्जेक्ट रखना पड़ेगा। ये क्या अगर आपको मतलब क्या आपको एग्जाम देना है या फिर एग्जाम को क्वालिफाइड करना है, ये चीज़ पहले ये क्लियर कर लीजिए, ठीक है। केवल एग्जाम देना है, सिलेबस को केवल कंप्लीट करना है तो झारखंड जीएस पढ़ते रहिए, लैंग्वेज पेपर पढ़ते रहिए। लेकिन अगर आपको सिलेक्शन मतलब एक सीट हमें चाहिए 2000 में, 2000 सीट में मतलब, तो भाई देखिए लैंग्वेज पेपर झारखंड जीएस के साथ साथ ये चार पेपर पे सबसे अच्छा कमांड करना ही पड़ेगा। ये चार पेपर क्यों? क्योंकि ये वो सेक्शन है जो आपका हंड्रेड परसेंट मार्क्स सिक्योर कर सकता है। इसमें आपकी गलती हो सकती है। और रहा बात अध्ययन, तो ये आपका एक समुद्र है, लेकिन इसको भी तरीके से अगर पढ़ा जाए, जिस प्रकार से मैंने आपको कैप्सूल दिया था, बाकी अब इस पर हम आपके साथ जुड़ने वाले हैं। कितने टॉपिक आपको पढ़ने चाहिए, कौन कौन से टॉपिक टॉपिक पढ़ने चाहिए, क्या चीज़ें आपको मिलेगी, स्टैटिक पार्ट को कैसे कवर करेंगे, सारी चीज़ें हम आपको यहाँ पर बतलाएंगे भाई, तो बने रहिएगा। और बाकी चीज़ें अगर आप चाहते हैं साइंस को पढ़ना, मैथ्स पढ़ना, रीजनिंग पढ़ना, कंप्यूटर का पूरा फ्री टेस्ट हमारे एप्लीकेशन में है, तो आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए, लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पूरी अपडेट मिल जाएगी भाई। तो ये सारी चीज़ें हैं भाई। अब एक और मैं आपको लाऊंगा स्ट्रेटजी वाली वीडियो, और ये भी एग्जामिनेशन डेट फिक्स रखिए कि आपका एग्जामिनेशन सितंबर में ही हो जाएगा। अरे भाई नहीं होगा, मान के चलते एक सेकंड एक परसेंट के लिए नहीं होगा, लेकिन क्या अपने आपको तैयारी अगर अक्टूबर में आपका ले लेगा तो क्या आप बहुत ज़्यादा पढ़ लेंगे? नहीं ना। तो सितंबर को टारगेट रखिए, ले ले वो अक्टूबर में, वो अलग बात है, आपके लिए अच्छी बात है, और ज़्यादा टाइम मिल जाएगा आपको, तैयार और अच्छे से कर लेंगे अपने आप को। तो देखिए थोड़ा सा मेंटेलिटी को थोड़ा सही करिए, ठीक है ना। झारखंड में जिस तरह की चीज़ें यूट्यूब पर वीडियो लोगों को बनाया जाता है, नोटिफिकेशन पढ़ पढ़ के, तो उससे थोड़ा बचिए। आप कंटेंट पे तो देखिए एक बार कंटेंट वो दे पा रहे हैं कि नहीं दे पा रहे हैं, बाकी ठीक है, ये सब चीज़ें यहाँ पे चलती है। तो ये हो गया भाई टोटल सिलेबस आप समझ गए, पेपर टू पेपर थ्री ये आपका मेरिट बनाएगा, पेपर थ्री और आपका पेपर टू, ठीक है। इसी से आपका दोनों पेपर से आपका मेरिट बनने वाला। पेपर वन केवल क्वालिफाइंग नेचर का है ये वाला पेपर, ठीक है। और बाकी ये सारी चीज़ें हैं, इसको मैं शेयर कर दूंगा अपने टेलीग्राम ग्रुप में, देख लीजिएगा। और एक स्ट्रैटेजी वीडियो के साथ हम लोग मिल रहे हैं, साइंस का लेक्चर हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं। अभी लेट होने का रीज़न बस यही था कि हम उधर साइंस का वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे, ठीक है भाई। तो चलिए ये छोटी सी अपडेट और एक जो आप लोगों के काफ़ी अंदर जो मतलब थी कि नोटिफिकेशन नहीं आ रही नहीं आ रही, तो चलिए फाइनली नोटिफिकेशन आ ही गई है, ठीक है भाई। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।